नमस्कार। चार बीज मैं आपको ऐसे बताने जा रहा हूं जिसका इस्तेमाल करके आप गैस अगर आपको ज़्यादा बनती है या वायु विकार जिसमें जोड़ों में दर्दें, मांसपेशियों में दर्दें, नसों में अकड़ाहट, ब्लॉकेज की शिकायत है, या कुछ भी खाते हैं तो खाना पचता नहीं है, गैस बनता है, छाती में, पेट में दर्द उठने लग जाता है, या कई महिलाओं को मासिक धर्म के समय पेडू में दर्द हो जाता है, तो ऐसे में इन चार बीजों का इस्तेमाल करके आप लाभ उठा सकते हैं। चार बीज में सबसे पहले आ जाता है मेथी के बीज, दूसरे नंबर में आता है चनसूर जिसे हालम बीज के नाम से जानते हैं, तीसरे नंबर में आ जाता है हमारा मंगरेला जिसे कलौंजी के नाम से जानते हैं, चौथे नंबर में आता है हमारा अजवाइन। इन चारों बीजों को लाके बराबर मात्रा में लाएं, 50-50 ग्राम लाके पीस के पाउडर बनाएं। एक चम्मच पाउडर सुबह, एक चम्मच पाउडर शाम को गुनगुने पानी के साथ भोजन के आधे घंटे बाद इस्तेमाल करें। वात से संबंधित बीमारियां, कफ से संबंधित जैसे खांसी, सर्दी, जुकाम बार बार हो जाता है, तो ऐसे में इसका इस्तेमाल करने से पूर्ण रूप से छुटकारा पाया जा सकता है। जो लोग मोटापा घटाना चाहते हैं उनके लिए इन चार बीजों का पाउडर भी बहुत फायदेमंद है। जो लोग कोलेस्ट्रॉल घटाना चाहते हैं, बीपी कंट्रोल रखना चाहते हैं, शरीर में वात से संबंधित बीमारियां नहीं लाने देना चाहते, उनके लिए चार बीजों का पाउडर बहुत फायदेमंद साबित होगा। और मैं इतना ही कहूँगा कि मेरे बताए गए इस नुस्खे से आपको पूर्ण लाभ मिले तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको पूर्ण लाभ नहीं मिलता तो आप नज़दीकी डॉक्टर से या हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।